जय हिंद साथियों, आज हम अपनी इस नई वीडियो में आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की लिखित परीक्षा के संबंध में हमारा जो सेक्शन है मूल विधि, उस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं अपनी अगली धाराओं के संबंध में। पिछली कक्षा में हमने चर्चा किया था दंगा और बलवा पर। दंगा और बलवा तक अभी तक हमारी चर्चाएं हुई थी कि दंगा क्या है, बलवा क्या है और दंगा और बलवा में अंतर क्या है। एक बार जल्दी जल्दी हम उसको रिवाइज कर लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। दंगा IPC एक सौ उनसठ में परिभाषित है। दंगा IPC एक सौ उनसठ में परिभाषित है, जबकि बलवा IPC एक सौ छियालीस में परिभाषित है। इसके अलावा दंगा के लिए जो दंड का प्रावधान है वो एक सौ साठ IPC में है, जबकि बलवा के लिए जो दंड का प्रावधान है वो एक सौ सैंतालीस IPC, एक सौ सैंतालीस भारतीय दंड विधान में इसका प्रावधान किया गया है, IPC अठारह सौ साठ में। ये तो हुई परिभाषा और दंड की बात। इसके अलावा दंगा के लिए कम से कम दो व्यक्ति होने चाहिए, जबकि बलवा के लिए कम से कम पांच व्यक्ति होने चाहिए। दंगा के लिए कम से कम दो व्यक्ति और बलवा के लिए कम से कम पांच व्यक्ति होने चाहिए। इसके अलावा दंगा के लिए अधिक से अधिक या ज्यादा से ज्यादा चार व्यक्ति हो सकते हैं। यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, इसको ध्यान में रखना है। दंगा के लिए ज्यादा से ज्यादा चार व्यक्ति, बलवा के लिए ज्यादा से ज्यादा चाहे जितने, चाहे जितने, मतलब चाहे पांच से अधिक चाहे जितने, अनगिनत। दंगा में कम से कम कितने व्यक्ति हो सकते हैं तब उसको दंगा माना जाएगा? दो व्यक्ति, और अधिक से अधिक कितने? चार व्यक्ति, तब वो दंगा माना जाएगा। अब बलवा के लिए कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए? पांच, और ज्यादा से ज्यादा बलवा के लिए चाहे जितने व्यक्ति बलवा में हो सकते हैं अधिकतम। एक और बात इसमें हमने चर्चा की थी कि दंगा किसी सार्वजनिक स्थान पर ही हो सकता है। दंगे के लिए जो स्थान है किसी सार्वजनिक स्थान पर दो से दो या दो से अधिक व्यक्तियों द्वारा और चार या चार से कम व्यक्ति, अधिक कम से कम कितने? दो व्यक्ति, अधिक से अधिक चार व्यक्ति द्वारा किसी सार्वजनिक स्थान पर लोक शांति में बाधा डालना क्या कहा जाता है? दंगा। जबकि पांच या पांच से अधिक व्यक्ति द्वारा किसी भी स्थान पर, दंगे के लिए सार्वजनिक स्थान, बलवे के लिए कोई भी स्थान, किसी भी स्थान पर बल या हिंसा का प्रयोग करते हुए लोक शांति में विघ्न डालना क्या कहा जाता है? बलवा। तो दंगे के लिए कंडीशन क्या है? सार्वजनिक स्थान। बलवा के लिए किसी भी स्थान पर। यह थी बात दंगा और बलवा की। ये बातें हमने अभी तक चर्चा की थी, दंगा और बलवा में अंतर क्या है। साथियों एक बात बता दें, ये जो चार्ट मैंने बनाया है दंगा और बलवा से संबंधित, ये जो चार्ट है ये आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की लिखित परीक्षा जो 9534 पदों की 9534 पद है, इसकी जो लिखित परीक्षा होने जा रही है उसके संबंध में जो चार्ट है दंगा और बलवा के संबंध में, यह बहुत महत्वपूर्ण चार्ट है।
और इस चार्ट से क्वेश्चन आना ही आना है, एकदम हंड्रेड परसेंट आप जान लीजिए कि इस चार्ट से प्रश्न आएगा ही आएगा। इसलिए इस चार्ट को आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, अपने नोट्स में बना लीजिए कि दंगा की परिभाषा एक सौ उनसठ में है, बलवा की परिभाषा एक सौ छियालीस में है, दंगा का दंड एक सौ साठ में है, बलवा का दंड एक सौ सैंतालीस में है। दंगा में कम से कम दो व्यक्ति और अधिक से अधिक चार व्यक्ति हो सकते हैं, बलवा में कम से कम पांच व्यक्ति और अधिक से अधिक चाहे जितने व्यक्ति हो सकते हैं। दंगा में, दंगा के लिए जो स्थान है वो किसी कोई सार्वजनिक स्थान हो सकता है, जबकि बलवा के लिए किसी भी स्थान, कोई भी स्थान है, किसी भी स्थान पर बलवा हो सकता है। ये जो चार्ट है ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप अपने नोट्स में इसी तरीके से बनाएंगे और इसी तरीके से ध्यान में रखेंगे और यहां से प्रश्न आना ही आना है, यहां से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा और पिछली बार भी आया। अब हम चलते हैं कुछ अन्य टॉपिक पर भारतीय दंड विधान के, IPC के, और चर्चा करते हैं। लोक सेवक के जो प्राधिकार हैं उनके विरुद्ध अवमानना क्या है? लोक सेवक के विधिपूर्ण प्राधिकार के विरुद्ध अवमानना। अगला जो हमारा टॉपिक है, लोक सेवक के विधिपूर्ण प्राधिकार के विरुद्ध अवमानना। साथियों, कानून का पालन करने के लिए कानून व्यवस्था, लोक व्यवस्था और लोक न्याय को सुनिश्चित करने के लिए शासन द्वारा लोक सेवक की नियुक्ति की जाती है और वह लोक सेवक समाज में लोक व्यवस्था, कानून व्यवस्था एवं न्याय व्यवस्था को सुनिश्चित करने, उनको बनाए रखने एवं सुदृढ़ीकरण के लिए, उनको मजबूती प्रदान करने के लिए जो उनको शक्तियां प्रदान की गई हैं उसका वो उपयोग करते हैं। और लोक सेवक द्वारा जो विधिपूर्ण अधिकार या प्राधिकार दिए गए हैं उनको करते हुए उनके समक्ष जो चुनौतियां आती हैं उसका अध्ययन हम लोक सेवक के विधिपूर्ण प्राधिकार के विरुद्ध अवमानना का जो नया टॉपिक है उसके अध्ययन, इसका अध्ययन इसी टॉपिक के तहत करते हैं। लोक सेवक के विधिपूर्ण प्राधिकार के विरुद्ध अवमानना के तहत हम उसका अध्ययन करते हैं। आइए चलते हैं हम इस टॉपिक के तहत अपने एक महत्वपूर्ण धारा की तरफ, जो लिखित परीक्षा उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की लिखित जो परीक्षा है उसके लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है, और वह धारा है एक सौ सतहत्तर, one seven seven, one hundred seventy seven, जो नई धारा है भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ सतहत्तर, वह संबंधित है झूठी सूचना देने से। क्या? धारा एक सौ सतहत्तर झूठी सूचना देने से संबंधित है किसी लोक सेवक को। जैसे मान लीजिए कि आपके समाज में बहुत से ऐसे शरारती और असामाजिक तत्व पाए जाते हैं जो प्रायः कोई आपराधिक घटना अगर नहीं भी हुई है तो भी उसके संबंध में किसी लोक सेवक अथवा किसी पुलिस अधिकारी को झूठी सूचना देते हैं। जैसे कि कहीं चोरी की घटना नहीं भी हुई है तो भी समाज के असामाजिक जो तत्व हैं, यदि किसी लोक सेवक या पुलिस अधिकारी को फोन करके ये कहते हैं कि किसी स्थान पर चोरी की घटनाएं या लूट की घटनाएं हुई हैं, पुलिस अथवा लोक सेवक घटना स्थल पर जब पहुंचते हैं तो पाते हैं कि इस तरीके की कोई घटनाएं नहीं हुई हैं, तो लोक सेवक और पुलिस अधिकारी ये पाते हैं कि उनको जो सूचनाएं दी गई वो मिथ्या थी या झूठी सूचना थी। तो भारतीय दंड विधान की जो धारा एक सौ सतहत्तर है वह झूठी सूचना देने से संबंधित है।
जो झूठी सूचना है वह इसी धारा के तहत, इसी धारा में वर्णित है और इसी धारा से संबंधित है झूठी सूचना देना, भारतीय दंड विधान की धारा 177। यहां से साथियों प्रश्न जो है बहुत आसानी से आते हैं। इसको बस थोड़ा सा अगर आप सरसरी निगाह भी देखें हैं तो आप पूछे जाने वाले प्रश्नों का जवाब बहुत आसानी से दे सकते हैं। झूठी सूचना देना भारतीय दंड विधान की धारा 177 से संबंधित है। यह हो गई धारा 177 और इसी से संबंधित एक अगली धारा है, इसी से संबंधित एक अगली धारा है। ये इससे पहले हमने देखा IPC धारा 177 और अब हम देख रहे हैं भारतीय दंड विधान IPC की धारा 182। एक सौ बयासी भी धारा झूठी सूचना, मिथ्या सूचना देने से संबंधित है, लेकिन 177 से अलग है 182। क्या है इसको हम देखते हैं। धारा 182 IPC कहती है किसी लोक सेवक, किसी लोक सेवक की विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग किसी लोक सेवक की विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग किसी व्यक्ति की क्षति करने के आशय से झूठी सूचना देना। अंतर आपको समझ में आ गया होगा। धारा 177 और धारा 182 में। धारा 177 झूठी सूचना देने से संबंधित है, जबकि धारा 182 लोक सेवक की विधिपूर्ण जो शक्तियां मिली हैं, लोक सेवक की विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग किसी व्यक्ति की क्षति करने के आशय से लोक सेवक को झूठी सूचना देना। यानी इसको हम समझते हैं कि आपका अपने किसी पड़ोसी से विवाद है या किसी व्यक्ति का अपने पड़ोसी से कोई विवाद है और समाज में कोई घटना घटती है, समाज में कोई घटना घटती है और मान लीजिए मोहन और सोहन, हम इसको मिटा के एक्सप्लेन करते हैं। एक व्यक्ति है मोहन और एक व्यक्ति है सोहन, ये दोनों एक दूसरे के पड़ोसी हैं और समाज में कहीं हत्या होती है, समाज में कहीं हत्या होती है, मोहन और सोहन एक दूसरे के पड़ोसी हैं और मोहन और सोहन के बीच में किसी बात को लेकर रंजिश है भी अथवा नहीं भी है। महत्वपूर्ण यह है कि मोहन और सोहन एक दूसरे के मान लीजिए पड़ोसी हैं और समाज में कोई घटना घटित होती है और मान लीजिए समाज में कोई घटना जो घटित है, मान लीजिए हत्या हुई कहीं, मोहन ने लोक सेवक या पुलिस अधिकारी को यह सूचना दी कि जो हत्यारोपी है, जिसने हत्या की है वो सोहन है।
मोहन ने पुलिस को सूचना दी कि हत्या करने वाला कौन है, वह सोहन है। और मोहन ने ऐसी सूचना पुलिस को इस आशय से दी कि पुलिस आए और सोहन को क्षति करे, चाहे वो क्षति मोहन को पुलिस को पुलिस ले जाकर जेल में बंद करे या ख्याति से संबंधित क्षति हो सोहन को, या अन्य किसी प्रकार से क्षति करने के आशय से लोक सेवक को झूठी सूचना दी जाती है मोहन के द्वारा। या समाज में कोई हत्या हुई और हत्यारोपी पकड़ा नहीं गया है और सोहन को क्षति करने के आशय से मोहन पुलिस को यह सूचना देता है कि जो हत्यारोपी है वो सोहन के घर में आकर छिपा है, जबकि हकीकत में हत्यारोपी सोहन के घर में नहीं छुपा है। मोहन इसलिए पुलिस को झूठी सूचना दे रहा है जिससे कि पुलिस या लोक सेवक अपनी विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग सोहन को क्षति करने के आशय से करे। तो जो मोहन है जिसने लोक सेवक को अपनी विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग सोहन को क्षति करने के आशय से पुलिस को झूठी सूचना दी है, वह सोहन भारतीय दंड विधान, वह मोहन जिसने लोक सेवक को झूठी सूचना दी ताकि वह अपनी विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग सोहन की क्षति करने के लिए करे, तो ऐसी स्थिति में जो मोहन है वह भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ बयासी के तहत दोषी करार दिया जाएगा। जो मोहन जिस धारा का अपराधी या जिस धारा के तहत मोहन पर मुकदमा कायम होगा वह भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ बयासी होगी। और एक सौ बयासी अब तक आप समझ गए होंगे कि एक सौ बयासी IPC क्या कहती है। किसी लोक सेवक की विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग किसी व्यक्ति की क्षति करने के आशय से लोक सेवक को यदि झूठी सूचना दी जाती है तो वह भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ बयासी के तहत प्रतिबंधित है और इसी धारा में दंड का प्रावधान किया गया है। एक सौ सतहत्तर झूठी सूचना है देने से और एक सौ बयासी झूठी सूचना देने से है ताकि विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग लोक सेवक किसी व्यक्ति की क्षति करने के आशय से करे। यह बात हुई एक सौ सतहत्तर और एक सौ बयासी IPC के। अब हम कुछ अगली धारा के संबंध में चर्चा करते हैं।
अगली धारा में है भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ छियासी। जो अगली धारा है वह है IPC एक सौ छियासी। साथियों, IPC एक सौ छियासी यह प्रायः आप समाचार पत्रों में या न्यूज चैनल्स में पढ़ते होंगे कि किसी व्यक्ति को सरकारी काम में बाधा डालने के लिए गिरफ्तार किया गया या किसी व्यक्ति को सरकारी कार्य में बाधा डालने के लिए उस पर मुकदमा पंजीकृत हुआ। तो जो भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ छियासी है वह क्या कहती है, चर्चा करते हैं। आइए। लोक सेवक के लोक कृत्यों के क्रियान्वयन में बाधा डालना। क्या है? लोक सेवक के लोक कृत्यों के क्रियान्वयन में बाधा डालना। आसान भाषा में इसको समझ लें, सरकारी काम में बाधा डालना। तो यदि कोई व्यक्ति किसी लोक सेवक के लोक कृत्यों के क्रियान्वयन में या यदि कोई व्यक्ति किसी लोक सेवक के कार्य में, यदि कोई लोक सेवक कोई कार्य कर रहा है उसके कार्य में विघ्न डालता है तो वह भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ छियासी के तहत उस पर मुकदमा कायम होगा और उसे दोषी करार दिया जाएगा भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ छियासी के तहत। और इसी एक सौ छियासी में हम साधारण भाषा में इसको समझ लेते हैं, सरकारी कार्य में बाधा डालना या जो बातें किताब में लिखी हुई हैं उसके हिसाब से IPC एक सौ छियासी लोक सेवक के लोक कृत्यों के क्रियान्वयन में बाधा डालना, यह भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ छियासी के तहत प्रतिबंधित है और इसी धारा में इसका दंड का प्रावधान किया गया है। जैसे मान लीजिए कहीं सड़क बन रही है, कहीं सड़क बन रही है और किसी व्यक्ति को लगता है कि सड़क उसकी जमीन से जा रही है, जबकि जमीन को सरकार द्वारा अधिग्रहित या तो किया गया है या तो जमीन सड़क के दायरे में आती है। ऐसे में यदि कोई लोक सेवक सड़क बनवा रहा है और कोई व्यक्ति उसके क्रियान्वयन में बाधा पहुंचाता है तो इसी धारा के तहत दंडित होगा। या कोई, जैसे मान लीजिए कि कोरोना का टाइम पीरियड चल रहा है और उस कोरोना के टाइम, टाइम पीरियड में जो लोक सेवक के लोक कृत्य हैं, जैसे लॉकडाउन है और लॉकडाउन का, लॉकडाउन को जो है वो प्रभावी तरीके से लागू करवाने की जिम्मेदारी पुलिस को है, और कोई व्यक्ति पुलिस के इस लोक कृत्य में बाधा डालता है तो वह भारतीय दंड विधान की धारा 186 के तहत दंडित किया जाएगा। यह हो गई IPC 186। अब हम चलते हैं एक अपनी एक और धारा की तरफ, और ये धारा भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह धारा है एक सौ सत्तासी, one eighty seven. One eighty seven क्या कहती है, आइए देखते हैं। IPC 187 के अनुसार लोक सेवक के या लोक सेवक को मिटाते हैं। IPC एक सौ वन एट्टी सेवन के अनुसार, एक सौ सत्तासी के अनुसार विधि द्वारा आबद्ध होते हुए भी, विधि द्वारा आबद्ध होते हुए भी लोक सेवक की सहायता का लोप करना। भारतीय दंड विधान की एक सौ सत्तासी जो धारा है, वह क्या है? किसी व्यक्ति का जो विधि द्वारा आबद्ध है, विधि द्वारा आबद्ध है, तो विधि द्वारा आबद्ध होते हुए भी लोक सेवक की सहायता का लोप करना। यदि कोई व्यक्ति है, वह विधि द्वारा आबद्ध होते हुए भी उसके द्वारा किसी लोक सेवक की सहायता करने का लोप होता है, तो उस व्यक्ति को भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ सत्तासी के तहत दोषी करार दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई बलवे का आरोपी है, कहीं बलवा हुआ और कोई बलवे का आरोपी है, पुलिस को सूचना मिलती है और पुलिस उसको अरेस्ट करने के लिए जाती है, और कोई व्यक्ति जो विधि द्वारा आबद्ध है वह लोक सेवक की सहायता करने का लोप करता है, तो ऐसी स्थिति में ऐसे व्यक्ति को भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ सत्तासी के तहत दोषी करार दिया जाएगा। और इसी धारा में लोक सेवक की सहायता करने का अगर लोप होता है किसी व्यक्ति द्वारा जो विधि द्वारा आबद्ध है, तो उसको प्रतिबंधित किया गया है और एक सौ सत्तासी के तहत ही ये धारा से संबंधित दंड का प्रावधान है। यह बात है भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ सत्तासी की। और इसी धारा से, इसी टॉपिक से संबंधित एक अन्य धारा है, वह भी बहुत महत्वपूर्ण है, उसको भी हम देख लेते हैं। वह है IPC एक सौ नवासी, और इसको देख लेते हैं IPC एक सौ नवासी में क्या उपबंध किए गए हैं। वह है लोक सेवक को क्षति करने के आशय से आशय से।
धमकी देना। यदि भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ नवासी कहती है कि यदि किसी लोक सेवक को क्षति करने के आशय से धमकी दी जाती है तो वह भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ नवासी के तहत प्रतिबंधित है और किसी लोक सेवक को क्षति करने के आशय से यदि धमकी दी जाती है तो ऐसे व्यक्ति को भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ नवासी के तहत दंडित किया जाएगा। यह बातें हो गई भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ नवासी की कि यदि किसी लोक सेवक को क्षति करने के आशय से, क्षति करने के लिए या क्षति करने के आशय से लोक सेवक को धमकी दी जाती है तो उसे ऐसे व्यक्ति को जो लोक सेवक को क्षति करने की आशय से धमकी देता है उसे भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ नवासी के तहत दंडित करने का प्रावधान है। यहां एक बात है क्षति की, हमने इससे पहले एक बार चर्चा की है। जब क्षति की बात आती है तो क्षति किसी भी तरीके की हो सकती है, वो चाहे दैहिक क्षति हो, चोट चपेट की बात हो, या किसी को मार दिया जाए जान से, प्राण का खतरा हो, या दैहिक असुरक्षा हो, दैहिक क्षति हो, या ख्याति संबंधी क्षति हो, तो जितनी भी तरीके की क्षति है, जब बात क्षति की होती है तो हर तरीके की क्षति को समझा, समझना चाहिए या समझा जाना चाहिए। और जब बातें होती हैं रिष्ट की, तो रिष्ट का मतलब है आर्थिक क्षति, और सिर्फ जब क्षति की बात होती है तो उसमें हर तरीके के क्षति की बात आती है। तो भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ नवासी में यह प्रावधान है कि यदि कोई व्यक्ति किसी लोक सेवक को क्षति करने के आशय से धमकी देता है तो वह भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ नवासी के तहत दोषी करार दिया जाएगा। यह बातें हो गई लोक सेवक के विधिपूर्ण प्राधिकारों की अवमानना से संबंधित। अब हम अपनी अगली वीडियो में आ, मूल विधि के अगले जो टॉपिक हैं IPC के, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। यदि आपको इस वीडियो के संबंध में कोई बातें न समझ में आई हो या किसी धारा से संबंधित कोई डाउट हो तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और उसका जवाब मैं आपको कमेंट सेक्शन में दूंगा। तब तक आप एक एक धाराओं को, एक एक टॉपिक को अपने दिमाग में बैठाते रहें आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की लिखित परीक्षा के दृष्टिगत। हम मिलते हैं IPC के अपने अगले लेक्चर में साथियों। तब तक नमस्कार, जय हिंद।